स्वागत है एक बार फिर से मेरे YouTube channel way for success classes में। तो जैसा कि हमने Ancient Administration जो था हमारा Judicial Administration ancient India का, उसके बारे में पढ़ा, उसके पार्ट फर्स्ट पार्ट सेकंड देखा हमने। अब हम इसका देखेंगे पार्ट थर्ड, जिसमें हम देखेंगे Court Proceedings और क्या-क्या दंड दिए जाते थे, क्या-क्या पनिशमेंट होती थी। So starting from court proceedings, in ancient times the courts followed a well-defined procedural framework. Anyone who has harmed by actions of others may file a pratijna complaint to the court. हमारा जो एंशिएंट टाइम था या आदिकाल था, उस समय जो हमारे कोर्ट थे, एक बहुत अच्छा तरीके का एक हायरार्किकल प्रोसीजर फॉलो होता था, जिसमें क्या होता था, जैसे पहले कोई अगर इंसान है उसको कोई किसी तरह का हार्म हुआ है, कुछ से उसको नुकसान पहुंचाया गया है, तो वो जाके कोर्ट में अपना सिंपली कंप्लेंट फाइल कर सकता था, अपनी दरख्वास्त दे सकता था। उसके बाद क्या होता था, उसमें लॉयर आते थे, प्रतिवादिन was known to be defendant. उसके बाद जो प्रतिवादिन होते थे, ठीक है, जो मुकदमा जिसके खिलाफ होता था वो डिफेंडेंट डिफेंड करते थे अपने आप को। एंड वादिन एज अ प्लेंटिफ, जो वादिन होता था, जो मुकदमा दायर करता था, ठीक है, वो जो मुकदमा दायर करता था वो मुकदमा मुकदमेदार कहलाता था। Dharmakosh provides a description of the plaint as being sufficient in words. जो धर्मकोश होता था वो, वो क्या करता था, वो डिस्क्रिप्शन प्रोवाइड करता था, वो डिटेल प्रोवाइड कराता था किसके, किसके वा-, किसके वाला, जो कंप्लेंट करता था, ठीक है, उसकी डिटेल प्रोवाइड करता था कि वो प-, जो मूलवत, अ, शब्द हैं, ठीक है, जो सफिशिएंट वर्ड्स में प्रोवाइड करता था डिटेल, अ, उस प्लेंटिफ के बारे में। एबंडेंट इन मीनिंग, जिनका जो मतलब होता था वो सही होता था। Clear, free of immaterial facts, ऐसे फैक्ट होते थे जो कि अच्छे होते थे, सही होते थे, जिससे जो प-, गुनाह है वो क-, पता चल जाता था, ठीक है, या एक ऐसा प्रूफ इस तरीके का फैक्ट होता था जिससे जो कंप्लेनेंट ने कंप्लेंट की है उसका सही सही तरीके से उच्चारण हो रहा हो। एम्पटी ऑफ अनसुटेबल रीजनिंग, ऐसा रीजनिंग नहीं होती होनी थी उसमें, होती थी उसमें कि अनसुटेबल हो, मतलब उनका कोई, अ, सर पैर ही ना हो, कोई बात ही ना हो ऐसी। एंड आर्ग्यूमेंट्स, ऐसे आर्ग्यूमेंट नहीं होने चाहिए थे उसमें, होते हैं उसमें कि जिनका कोई मतलब ही ना हो, कोई ऐसा मतलब ही ना निकल हो। और ऐसी, अ, उसमें वर्ड होते थे जो कि एक्यूरेट होते थे and not logically, uh, inconsistent. Accurate word पाए जाते थे और लॉजिकली जो होते थे कंसिस्टेंट होने चाहिए थे। And it should include a purposeful request directed to the directed at the defendant of the respective case. और उसमें क्या होता था कि उसमें जो, अ, पास होती थी, जो सके एक, अ, डिस्क्रिप्शन आता था, उसमें क्या होता था, जो डिफेंडेंट होता था जिनके खिलाफ केस, अ, दर्ज कराया गया है, उस पर उसको डायरेक्ट किया जाता था कि आप अपना केस लड़ें आके और अपने आप को डिफेंड करें।
The court fees were also levied with the judgment debtor obligated to pay five percent of the lawsuit. जो कोर्ट की फ़ीस है वो भी लागू करी जाती थी। कोर्ट में एक फ़ीस होती थी, फ़ीस जाती थी। पहले क्या हुआ मैंने बताया कि पहले कंप्लेनेंट कंप्लेंट करेगा, उसके बाद डिफेंडेंट को इन्फॉर्म किया जाएगा, उसके बाद एक डिस्क्रिप्शन जारी किया जाएगा, ठीक है, ऐसे शब्दों में जारी किया जाए जो, जो कि मीनिंगफुल हो, ठीक है, और इसमें अच्छे फैक्ट्स हों और लॉजिकली एक्यूरेट हों, ठीक है। उसके बाद डिफेंडेंट को डायरेक्ट किया जाएगा। उसके बाद क्या होता है, अब फीस, कोर्ट फीस के बारे में बात हुई तो कोर्ट फीस लेवाई होती थी एक, जो कि जो जजमेंट देता था, ठीक है, with the judgment debtor obligated to five percent of the lawsuit. Five percent of the lawsuit क्या मतलब था, जो फीस जो लॉयर है वो ले रहा है उसका फाइव परसेंट फीस देना होता था जजमेंट वाले को। Amount and the plaintiff obligated to pay an equivalent amount. और जो प्लेंटिफ होता था, जो मुकदमा दायर करता, जिसने मुकदमा दायर किया है, उसको भी एक फ़ीस पे करनी होती थी जो कि फाइव परसेंट के बराबर होती थी। The trial was carried out in compliance with Dharma Shastras and in a way that guarantee the litigants and the public trust in court and judiciary. जो trial होता था, जो मुकदमा चलता था, वो धर्मशास्त्रास पे डिपेंड करता था, ठीक है। जो धर्म होता था, नेचुरल जस्टिस होती थी, उस पर जो हमारा trial है, मुकदमा उस तरीके से चलता था, ताकि जो लिटिगेंट्स हैं, ठीक है, जो जिन्होंने जिनके ऊपर मुकदमा हुआ है, जो जुर्म जिनके ऊपर जुर्म हो, जिन्होंने जुर्म किया है, या तो जो पब्लिक है, जो आम जनता है, उसका जो कोर्ट पे और जुडिशरी है उस पर एक भरोसा बना रहे, ठीक है। इस तरीके से जो trial मुकदमा चलता था। ये नहीं कि कोई भी बायस्ड हो रहा है या कुछ भी ऐसा मुकदमा चल रहा है कि उसका कोई सर पैर ही ना हो, एक धर्मशास्त्र की जो फॉलो होते थे वहाँ। The burden of evidence and proof was placed on the individual who claims the wrong doing और the so called offence. जो एविडेंस प्रूफ करने का भार होता था वो मुकदमा दायर करने वाले इंसान पे होता था, या जिसने कंप्लेंट करी है उसके ऊपर होता था कि जिसने कहा है कि हमारे साथ कुछ गलत हुआ है या ऑफेंस हुआ है उसके साथ, तो जो एविडेंस प्रूफ करने का जिम्मेदारी थी वह उसके ऊपर होता था। The parties have the option of producing the witness. और जो पार्टीज होती थी, जो मुकदमा जिसने दायर किया है और जिसके ऊपर दायर किया है, ठीक है, जो डिफेंडेंट है और मुकदमा दायर करने वाला, दोनों के पास ऑप्शन होता था कि वो अपने गवाह पेश कर सकते थे कोर्ट में, ठीक है, कोर्ट में गवाह ला के पेश कर सकते थे। नेक्स्ट हम देखते हैं, द वर्डिक्ट वाज टाइटल्ड जयपात्र, ठीक है, जो वर्डिक्ट होती थी उसको जयपात्र बोलते थे, जिसको कहते हैं डॉक्यूमेंट ऑफ ट्रिम्फ, कि मतलब किसकी जीत हुई। डॉक्यूमेंट ऑफ ट्रिम्फ का मतलब कि जो कोर्ट केस चल रहा था, मुकदमा चल रहा था, उसमें जीत किसकी हुई। Since one the one side was to win the lawsuit, क्योंकि उसमें एक ही साइड जो होती थी वो जीत सकती थी। ऐसा तो है नहीं कि मुकदमा कोई चल रहा है तो दोनों साइड जीतेंगी, एक ही साइड जीतेगी ना। तो एक जब मुकदमा चला तो उस उसको क्या कहते थे, उस वर्डिक्ट को जयपात्र बोलते थे, जो कि डॉक्यूमेंट ऑफ ट्रिम्फ कहा जाता है उसे।
अब आगे देख लेते हैं जयपात्र में होता क्या क्या था। तो Jayapatra should include a simple note of the plaint and the written statement. Jayapatra में क्या होता था, जो प्लेंट होता था जिसने मुकदमा दायर किया है, ठीक है, उसकी कंप्लेंट होती थी और एक रिटर्न स्टेटमेंट होता था जो सी जो कि उसने दिया है कोर्ट को जब मुकदमा दायर हुआ था। फिर होता है corroboration presented by the parties. Corroboration presented by the parties का मतलब क्या हुआ कि जो दोनों पार्टी हैं उनके द्वारा जो गवाह पेश किए गए, जो डॉक्यूमेंट पेश किए गए, ठीक है, वो सारे होते थे उस जयपात्र में कि क्या क्या गवाह है, क्या क्या विटनेसेस, कौन कौन विटनेस आया है, क्या क्या गवाही दी गई है, क्या क्या मतलब कि उनकी तरफ से दलीलें दी गई हैं, ये होता था उसमें। Next is framing and discussion of the issue. अब उसके बाद क्या हुआ, जब ये सब आ गया तो जो इशू था जिस पे कंप्लेंट की गई थी उसको फ्रेम कहते हैं और उसके ऊपर डिस्कशन होता है कि क्या इशू है, उसके ऊपर क्या आ, होगा आगे और उसके पूरे डिटेल होती है। Recognition of the sides assertions, जो दोनों साइड्स थी उनकी तरफ से जो जोर दिया जाता था जिस बात पे, उनकी बातों को सुना जाता था अच्छे तरीके से और फिर उनको भांपा जाता था, जांचा जाता था कि कौन सी साइड सही कह रही है, कौन सी साइड गलत कह रही है, ठीक है। अब क्या हुआ, डॉक्यूमेंट प्रेजेंट हुआ, डॉक्यूमेंट में कंप्लेंट आ गई, कंप्लेंट आ गई, दोनों पार्टी के विटनेसेस आ गए और गवाह हो गया, प्रूफ हो गया, एविडेंस हो गया, जो इशू था उसको फ्रेम कर लिया गया, उसको डिस्कस भी हो गया। अब दोनों तरफ की जो दलीलें थी, दोनों कंप्लेनेंट की और डिफेंडेंट की, दोनों को सुन ली गई दलीलें। अब क्या होता है, अब बारी है कि उन दोनों पे इम्प्लीमेंट लॉ का इम्प्लीमेंटेशन करना। अब उसके बाद क्या होता था, इम्प्लीमेंटेशन ऑफ लॉ, कि जो दलीलें दी गई हैं उन दलीलों के हिसाब से कौन सा लॉ, कौन सा कानून इन पे काम करेगा, तो उस कानून को इम्प्लीमेंट किया जाता था। अब उसके बाद क्या आता है, जो जज होते थे उनके व्यू पॉइंट्स। अब उन्होंने जज ने क्या क्या लिया, पूरा केस सुन लिया, सब कुछ सुन लिया। अब क्या जज करेगा, अपने व्यू पॉइंट देगा उस केस के ऊपर, ठीक है, अपने व्यू पॉइंट देगा और बताएगा कि क्या हुआ है एक्चुअली में और क्या होना चाहिए और क्या लॉ इम्प्लीमेंट होगा और क्या इस पे हो सकता है। फिर उसके बाद होता है अल्टीमेट डिसीजन। उसके बाद लास्ट में क्या होता है, आता है डिसीजन, अल्टीमेट डिसीजन आता है कोर्ट का कि कौन सच है, कौन झूठा है, किसके ऊपर मुकदमा कौन जीता है, कौन नहीं जीता है। तो एक अल्टीमेट डिसीजन आता है, उसके बाद उस डिसीजन पे लग जाती है कोर्ट की सील और केस हो जाता है close. The जज should act in accordance with fairness, equality and moral conscience while pronouncing the verdict. जज के ऊपर जो एक ऑब्लिगेशन होता है कि वो पूरी तरीके से साफ सुथरे तरीके से काम करेगा, ठीक है, और ऐसा नहीं कोई बायस्ड होगा या किसी पर कुछ होगा, इक्वलिटी दिखाएगा कि ऐसा नहीं कि एक तरफ की बायस्ड हो जाए और दूसरी तरफ को गुना कर दें। तो इक्वलिटी रखनी चाहिए थी और मॉरल कॉन्साइंस मतलब कि मॉरलिटी को फॉलो करते हुए उसे वर्डिक्ट देना है। ऐसा नहीं कि कोई ऐसा क्रूअल क्रूअल सज़ा दे दी या बहुत अच्छी सज़ा दे दी कि मतलब कि जो जिस जो सज़ा खान लेने वाला है, इसके ऊपर सज़ा दी गई है, वो उसके ख़िलाफ़ एक मॉरल डेथ की तरफ लगा हो जाए। तो एक मॉरल कंसाइंस की को देखते हुए जज को जजमेंट देना है। आगे हम देखते हैं द punishments, कौन कौन से punishments होते थे, ठीक है, किस तरीके के पनिशमेंट होते थे। The punishments were divided into several categories. वागदंड, रिप्रीमांड। रिप्रीमांड में क्या होता था कि डांट पड़ती थी, ठीक है, डांट या मतलब कि जलील किया जाता था, जिसके ऊपर कंप्लेंट होती, जिसके ऊपर मुकदमा जो होता था हार जाता था, या जिसने कुछ ऐसा ऑफेंस किया है या किसी को हार्म किया उसको डांटा जाता था, ठीक है, उसको जलील किया जाता था वहाँ। उसके बाद दिग्दंड, कंडेमनेशन। कंडेमनेशन होता था कि किसी को जो निंदा करी जाती थी कि उसके ऊपर कोई अगर नॉर्मल सा कोई ऑफेंस किया किसी ने तो उसकी निंदा करी जाती थी भरे कोर्ट में, ताकि वो आगे चल के ऐसा कोई काम ना करे जिससे उसकी दोबारा निंदा हो। उसके बाद होता था धन दंड, पेनाल्टी। धन दंड में क्या होता था, अगर कोई भी ऐसा ऑफेंस किया है जिसमें किसी को नुकसान पहुंचाया है किसी इंसान ने, तो उसके ऊपर धन दंड होता था, पेनाल्टी दी जाती थी कि इतने रुपए आपको एज आ पेनाल्टी पे करने पड़ेंगे। या उससे बड़ा कोई क्राइम किया है तो अंग छेद, म्यूटिलेशन होता था कि ऐसा कोई पार्ट होता था बॉडी का, अगर उसने कोई ऐसा क्राइम किया कि किसी का हाथ काट दिया, ठीक है, किसी एक आदमी ने, और किसी का आ, किसी को चोट पहुंचा दिया, किसी को मारा है, तो वैसे ही उसको दंड मिलता था जिसे कहते थे अंग छेद। मतलब म्यूटिलेशन का मतलब होता है उसके किसी अंग को छेदा जाता था, ठीक है, उसी जिस अंग को उसने नुकसान पहुंचाया उस अंग को छेदा जाता था। उसके बाद आता है लास्ट में वध दंड। वध दंड मतलब कैपिटल पनिशमेंट, मतलब कि मृत्यु के दंड, मृत्युदंड, ठीक है, मृत्युदंड होता था सबसे लास्ट में आता था। मृत्युदंड आसानी से नहीं दिया जाता था, बहुत ही जब एक ऐसा केस आता था जो बहुत ही क्रूअल होता था या बहुत ही ऐसे एक्सट्रीम लेवल का केस होता था, तभी मृत्युदंड दिया जाता था, कैपिटल पनिशमेंट दिया जाता था। Next we see, according to Mahabharata punishment preserves dharma, artha and kama. Mahabharata के अनुसार पनिशमेंट जो है वो हमारे धर्म को, अर्थ को और काम को मेंटेन करके रखता है, क्योंकि अगर पनिशमेंट नहीं दिया जाएगा तो लोग खुले हो जाएंगे, लोग मतलब किसी में डर ही नहीं रह जाएगा, तो लोग अपने मन से अपनी मर्जी से कोई भी क्राइम करते रहेंगे, कोई भी ऑफेंस करते रहेंगे, उनके अंदर कोई डर नहीं होगा। तो पनिशमेंट देना बहुत ही ज़रूरी है अकॉर्डिंग टू महाभारत। दंड नीति is very well recognise in shastra. जो दंड नीति है उसको बहुत अच्छे तरीके से शास्त्रों में देखा गया है, बहुत अच्छे से उसको रिकॉग्नाइज किया गया। And it was seen to be significant that even without the king and his authority to chastise offenders, ordinary people would have constantly been plagued by dread, insecurity and threats to life and property. अगर ये दंड नीति नहीं होती, ठीक है, और राजा के अंदर पास पावर नहीं होती दंड देने की, पनिशमेंट की, तो क्या होते, जो लोग थे, जो आम जनता थी, वो ड्रीड, जो लालचपन है, ठीक है, इनसिक्योरिटी, वो डरा रहता हमेशा, और उससे थ्रेट्स आती लाइफ की, जो उसकी लाइफ के ऊपर थ्रेट्स थी, प्रॉपर्टी की थी कि कहीं उसकी कोई जान ना ले ले, कहीं उसकी प्रॉपर्टी ना छीन ले, या कहीं उसके ऊपर कोई और वार ना कर दे। तो अगर दंड नीति नहीं होती, ठीक है, राजा के पास ये दंड देने की पावर नहीं होती, तो लोगों को हमेशा डर रहता है इस बात का कि इस तरीके की इनसिक्योरिटी रहती है हमेशा। तो punishment, uh, is a very necessary thing according to shastras and according to Mahabharata. It is uncommon to find people who are constantly pristine in all parts of their lives, and a deterrent has always been required to correct the offender. हम ऐसा नहीं कह सकते कि, अ, हमेशा सभी लोग, अ, बहुत अच्छे होते हैं, क्योंकि यह पाना बहुत ही मुश्किल है। कोई ना कोई, कोई ना कोई ऐसा ऑफेंडर बीच में आ ही जाता है जो लोगों को परेशान करता है या लोगों की लाइफ को परेशान करता रहता है। तो उन लोगों को सज़ा देने के लिए, उन लोगों को ठीक करने के लिए एक ना एक ऐसा इंसान चाहिए जो कि उसको लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन कर सके और अपनी जो वहाँ आम जनता है उसको सुखी या खुश रख सके। तो उसी के लिए किंग आया था। जो किंग की, अ, डेफिनेशन है वो पहले मैंने बताई आपको किस तरीके से राज्य बना, नेचर ऑफ स्टेट आया, नेचर ऑफ स्टेट से किंग का स्टेट आया। तो इस तरीके से क्या किया आया और उसने पन-, पनिशमेंट की बातें हुई, पनिशमेंट दिया जाता है। Punishment is very necessary evil, ऐसा कह सकते हैं कि punishment is a very necessary evil. Punishment नहीं होगा तो लोग बहुत ज़्यादा खुले हो जाएँगे। तो ये रहे हमें कि कोर्ट प्रोसीडिंग कैसे होती हैं और पनिशमेंट क्या होते हैं। आगे हम कन-, अब देख लेते हैं कंक्लूज़न। हमने जो पा-, part first, part second, part third पे आ गए तो अब इसका कंक्लूजन लास्ट में देख, लास्टली देख लेते हैं। The ancient knowledge of Indians was a face for today's legislature and the general public at a large at to look at. जो हमारी एंशिएंट नॉलेज है, ठीक है, इंडियंस की, अ, लॉ के लेकर, वही उसी नॉलेज को, उसी चीज़ को आज फॉलो किया जा रहा है हमारे मॉडर्न, मॉडर्न इंडिया में भी। उसी चीज़ को फॉलो करा जा रहा है बहुत सी चीज़ों में, बहुत से लॉज में, और बहुत ही अच्छे तरीके से ये वर्क कर रहा है। The alien tyranny that India had endured for decades that had wreaked havoc on the racial, cultural and economic enlightenment that India had witnessed in the olden days. जो बाहरी लोग थे वो उनको क्या लगता था कि जो इंडिया है, इंडिया में सिर्फ क्या होता है कि रेशियल डिस्क्रिमिनेशन होता है, कल्चरल ऐसे हैं, इकोनॉमिक इनलाइटनमेंट नहीं है यहाँ, और कि भा-, भारत बहुत पिछड़ा देश है। ऐसा कुछ नहीं था। हमारे जो ओल्डन डेज थे उसमें हम ओल्डन डेज से ही बहुत ज़्यादा कल्चरली फिश हैं, हमारा रेशियल डिस्क्रिमिनेशन नहीं था, ठीक है, इकोनॉमिक एनलाइटनमेंट भी था। The highly developed legal framework and judiciary Which are firmly based on the dharma concept as well as the devout nature of the Indian people who adhere to the legal system have enabled India to lead a prosperous judicial system. जो हमारा इंडिया का जुडिशियल सिस्टम है, ठीक है, वो किस पे बेस्ड था पहले? धर्म पे, नेचुरल जस्टिस। हम नेचुरल जस्टिस पे बिलीव करते थे कि ताकि किसी को भी डिस्क्रिमिनेशन ना हो, किसी का डिस्क्रिमिनेशन ना हो, सभी सुख से रहें और प्रजा भी सुख से रहे, सभी अच्छे से रहें। तो जो हमारा इंडियन लीगल सिस्टम था, जो इंडियन जुडिशरी था, वो बहुत ही वेल डेवलप्ड था, ठीक है, और ऐसा था कि बहुत ही नेचुरल नेचुरल जस्टिस पे डिपेंड होते थे हम लोग, नेचुरल जस्टिस देते थे ताकि सब लोग खुशी से रहें। और उसी की वजह से आज है कि हमारा जो जुडिशियल सिस्टम है इंडिया का, वो बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा कह सकते हैं। For a civilization to progress it requires a supportive system of peaceful living. कोई भी अगर सिविलाइजेशन है और उसको डेवलप होना है तो वहाँ की प्रजा जो है उसको एक पीसफुल लिविंग चाहिए, क्योंकि अगर कोई आ, सब हमेशा डर में रहेंगे, सिक्योरिटी रहे, इनसिक्योरिटी रहेगी प्रॉपर्टी की, लाइफ की, तो लोग वर्क ही नहीं कर पाएंगे, तो डेवलप कहाँ से होगा, कहाँ से डेवलपमेंट होगा? अगर कोई वर्क ही नहीं कर रहा है, कोई कोई अनाज नहीं उगा रहा है, कोई दूसरा काम नहीं कर रहा है, जब कोई काम ही नहीं होगा तो कोई सोसाइटी आगे सिविलाइजेशन प्रोग्रेस ही नहीं करेगी। तो उसके लिए जुडिशियल जुडिशरी बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, which necessitates a proper and graft law and order system as well as an active judiciary. तो किसी भी सिविलाइजेशन को प्रोग्रेस करने के लिए ऐसा चाहिए कि वहाँ के जो अगर शांति से रहना चाहते हैं, अगर रहना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत ही ज़रूरी है कि वहाँ लॉ एंड ऑर्डर सिस्टम बहुत अच्छे तरीके से हो और एक एक्टिव जुडिशरी काम कर रही हो। As can be seen from the above proceedings discussion, the ancient judicial system established by India's great cavalry grants met all of the prerequisites for a secure and functional judiciary, and it was compatible with the modern system as well. जैसा कि हमने पूरा डिस्कस किया अपने पार्ट फर्स्ट पार्ट सेकंड में आ, कि किस तरीके से एंशिएंट जो हमारे जुडिशियल सिस्टम था वो वर्क कर रहा था और कितने आ, अच्छे तरीके से हमारा एंशिएंट जुडिशियल सिस्टम डिवाइड है और हाई हायरार्किकल तरीके से एक हायरार्की मेंटेन है कि किस आ, कुल श्रेणी, ठीक है, विलेज पंचायत, इस तरीके से जो कोर्ट आते थे, उसके बाद अधिकृत आता था, फिर किंग्स कोर्ट आता था, तो एक हायरार्किकल सिस्टम था। उसके बाद पनिशमेंट, उसके बाद जो मुकदमे चलते थे, जो केस चलता था, उसमें भी एक हायरार्किकल सिस्टम होता था। हायरार्किकल सिस्टम का कहने का मतलब मेरा है कि एक प्रोसेस वाइज सब कुछ चलता था, कि ऐसा नहीं कि बीच में सब कुछ कूद पड़ा कोई, ऐसा एक प्रोसेस चलता था, किस तरीके से क्या केस चलना है और कैसे क्या फीस होनी है, कौन कौन से पनिशमेंट होते हैं, वो सब पूरा डिसाइड एक अच्छे तरीके से वेल डिफाइंड था, जिसकी वजह से क्या हुआ, जो हमारा जुडिशियल सिस्टम है बहुत ही अच्छा फंक्शन कर रहा था और जो कि एक रोल मॉडल भी रहा है हमारे जो प्रेजेंट इंडियन जुडिशियल जुडिशियल सिस्टम है उसके लिए एक रोल मॉडल भी रहा है।
तो हमारा जुडिशियल सिस्टम तो था एंशियंट जुडिशियल सिस्टम, वो बहुत ही वेल डेवलप्ड था, बहुत ही अच्छा था, और उसके बाद अभी भी वो एक रोल मॉडल बना रहा है हमारे Indian modern Indian judicial system के लिए। तो ये रहे हमारे पार्ट फर्स्ट, पार्ट सेकंड और part three ancient judicial system के लिए। अगर आप लोगों को और वीडियोस चाहिए और टॉपिक्स पे बीए के, तो मैं और वीडियोस भी ला दूंगा। आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। देखते रहिए मेरे चैनल को और बने रहिए चैनल पे, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा आपकी एग्ज़ाम्स के लिए। अगर आपको किसी और सब्जेक्ट पे भी वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट।